जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके ही यूट्यूब चैनल पे। मैं आपके लिए कुछ ऐसे टिप्स, ऐसे टोटके की जानकारी लेके आती हूँ जिससे कि आपके जीवन में जो भी परेशानियाँ, जो भी कष्ट है वो दूर हो जाए, उससे आप निजात पा सकें। तो आज का जो मैं आपको टोटका बताने जा रही हूँ बहुत ही सरल है, बहुत ही आसान है। हर वो एक स्त्री चाहती है कि उसका पति उसके वश में रहे, उसे प्यार करे। अगर वो प्यार नहीं कर रहा है, रूठ गया है, तो वो उसे मनाना चाहती है, अपनी ज़िंदगी में वापस चाहती है, वही प्यार पाना चाहती है जो उससे वो उसका पति पहले करता था, बट अब नहीं करता। किसी और औरतों से बात करने लगा मगर उससे वैसी बातें नहीं करता। घर में लड़ाई झगड़ा या कलेश चल रहा है, उससे दूर हो चुका है, किसी तरह का कोई रिश्ता नहीं है। तो आप जानना चाहती हैं ना ऐसा वो कौन सा टोटका है, ऐसा कौन सा वो उपाय है जिसको करने के बाद आपका जीवन साथी, आपका पार्टनर आपकी ज़िंदगी में वापस आ सके। तो जल्दी से नोट कर लीजिए। एक ऐसी छोटी सी चीज़ जिसे आपने अपने पल्ले से बांधनी है, गांठ बांध के रखनी है। तो ध्यान से सुन लीजिए, गलती बिल्कुल मत करना। बहुत ही सरल है और बहुत ही आसान है। तो आपको चाहिए लौंग, दो लौंग फूल वाली चाहिए, टूटी फूटी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। तो आपने करना क्या है, शुक्रवार के दिन आपने सुबह नहा धो के स्वच्छ हो जाना है और अपने इष्ट देव को याद करके एक जोत प्रज्वलित करनी है। अग्नि को साक्षी मान के आपने इन दो लौंग को अपने पति को याद करते हुए कि आपका पति आपसे प्यार करने लग जाए, आपकी ज़िंदगी में वापस आ जाए, ये सोचते हुए वो दो लौंग आपने अपने पल्ले से गांठ में बांध के रखना है। 24 घंटे तक आपने उसे अपने शरीर से बांध के रखना है। अगले दिन फिर वो क्या होगी, जो लौंग है वो एक तरह से आपकी जो शरीर की ऊर्जा है उस लौंग में आ जाएगी, आपका जो प्यार है उस लौंग में आ जाएगा। तो आपने अगले दिन अपने पति को वो लौंग किसी भी तरह खाने में खिला देनी है। चाय में डाल के खिला सकते हैं या खाने की कोई भी चीज़ आप बनाइए उसमें बना के आप अपने पति को खिला दीजिए। आप ये कार्य करके देखिए, टोटका करके देखिए, ऐसा काम करता है कि बस आपका पति आपके वश में हो जाएगा। मगर हाँ, ऐसा नहीं कि ज़बरदस्ती आप अपने पति को वश में करें। अगर अपना प्यार पाना चाहते हैं तभी ये कार्य करें, करके देखिए, काम अवश्य करता है। आप मुझे आगे दीजिए, मैं फिर आऊँगी एक नए टिप्स और टोटके के साथ में। जय श्री कृष्णा दोस्तों।